दोस्तों, सुधीर कुमार मिश्रा जो कि सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं ब्रह्मोस एरोस्पेस के, उनका एक इंटरव्यू हुआ था और इस इंटरव्यू के दौरान उन्होंने फ्यूचर में आने वाली ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में और अभी जो काम हो रहा है उसके बारे में और Export में ये किस तरह से मदद करेगी, इन सभी बातों के बारे में बताया है। आज इसी को डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले उनसे पूछा गया कि जो हमारा एक लक्ष्य रखा गया है फाइव बिलियन डॉलर का डिफेंस Export का 2024 तक, क्या ये पूरा हो सकता है या नहीं? तो उन्होंने कहा कि ये पूरा हो सकता है क्योंकि हमारी डिफेंस टेक्नोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा मैच्योरिटी आ गई है और गवर्नमेंट ने अब जो पिछले सत्तर सालों में नहीं हुआ वो सारी चीज़ें अब करनी शुरू कर दी हैं, चाहे वह इन्वेस्टमेंट हो आर एन डी के अंदर या अन्य क्षेत्रों के अंदर। और अब हमने जो अभी तक काम किया है वो कंट्री को रीपे करने का टाइम आ गया है। और ब्रह्मोस मिसाइल किस तरह से इस टारगेट के अंदर अपना योगदान दे सकती है, इसके बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि अभी हमें बहुत सी कंट्रीज से इंक्वायरीज मिल रही हैं जो स्पेशली ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में है और इसके Export पोटेंशियल को ये सारी चीज़ें बताती हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि हालांकि गवर्नमेंट तय करेगी कि किस देश को यह मिसाइल देनी है या नहीं देनी, लेकिन इसका Export वर्जन पूरी तरह से तैयार है। और साथ ही दोस्तों उनसे पूछा गया कि क्या ये जो इंडिया के पास ब्रह्मोस मिसाइल है उससे डिफरेंट होगा, तो उन्होंने कहा कि हर देश की अपनी डिफेंस स्ट्रेटजी होती है और उसी हिसाब से कस्टमर को चीज़ें दी जाती हैं। और दोस्तों उनसे सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया कि ब्रह्मोस एरोस्पेस के कोई फ्यूचर प्लान क्या है ब्रह्मोस मिसाइल को लेके, तो उन्होंने बताया कि लास्ट ईयर हम ब्रह्मोस का नया वर्जन लेके आए थे जो कोस्टल सिक्योरिटी के लिए था, एक शोर बेस्ड वेपन सिस्टम था और इंडियन नेवी ने इसके लिए डीएसी से अप्रूवल भी लिया था ताकि कोस्ट लाइन को सेव किया जा सके। और साथ ही उन्होंने कहा कि ब्रह्मोस मिसाइल हर साल री इन्वेंट हो रही है, इसमें कुछ ना कुछ नया आ रहा है फोर्सेस की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और उन्होंने कहा कि आने वाले समय के अंदर इस ब्रह्मोस मिसाइल को पूरी तरह से री इंजीनियर्ड कर दिया जाएगा, इसके डायमेंशन को कम कर दिया जाएगा और कई अन्य फीचर इसके अंदर जोड़ दिए जाएंगे। और अभी हमने ब्रह्मोस एनजी जो कि नेक्स्ट जनरेशन वर्जन है उसे भी तैयार कर लिया है और इसे लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस के अंदर भी इंटीग्रेट किया जाएगा और इसके अलावा एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के साथ में भी इसे लगाया जा सकता है और इसके अलावा सुखोई 30 और Mig-29 पे भी। और साथ ही उन्होंने बताया कि आने वाले कुछ सालों के अंदर हम ब्रह्मोस का हाइपरसोनिक वर्जन भी लेके आ रहे हैं जो कि न केवल ज़्यादा दूरी पे जाएगा, लॉन्ग डिस्टेंस तय करेगा, बल्कि इसकी ड्यूरेशन भी कम होगी। तो दोस्तों कहा जा सकता है कि इंडियन आर्मरी के अंदर ब्रह्मोस मिसाइल सबसे ट्रस्टेड वेपन सिस्टम है जिसकी अभी तक की रेंज 290 किलोमीटर है, 400 किलोमीटर तक की मिसाइल भी तैयार हो चुकी है और इसे सी, सबमरीन, लैंड, एयर कहीं से भी लॉन्च किया जा सकता है। और इसकी कैपेबिलिटी ऐसी है कि ये एक बड़े टारगेट और एक फ्रिगेट को भी डिस्ट्रॉय कर सकती है कंप्लीटली। और इसके लिए इसके बहुत ही सक्सेसफुल टेस्ट हो चुके हैं, पूरी सीरीज के अंदर इसके ऐसे टेस्ट हुए हैं और दुनिया की सबसे फास्टेस्ट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ये है। तो ऐसे में दोस्तों फ्यूचर प्लान्स को देखते हुए न केवल ये Export के लक्ष्य को तय करेगी, बल्कि दोस्तों इसके बहुत ही बड़े वर्जन भी आएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।